हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज हम चर्चा करने वाले हैं राष्ट्रीय निर्मल वर्मा सम्मान के बारे में, जो कि हमारी पुरस्कार और सम्मान की श्रृंखला चल रही है। तो उसमें हम जानते हैं आज nirmal verma के बारे में। nirmal verma कौन थे? nirmal verma थे एक कहानीकार या कथाकार कह लो, कथाकार और पत्रकार, वह पत्रकार थे। कहाँ से संबंध था इनका? शिमला से। शिमला हिमाचल प्रदेश से थे ये। अब देखिए, ये कथाकार और पत्रकार थे। इन्हें प्रसिद्धि इनकी किस रचना से मिली थी? परिंदे से। और इनकी एक और रचना थी, ये कहानी थी, और एक और रचना थी उनकी माया दर्पण, जिस पर एक फिल्म बनी थी और उसे सर्वश्रेष्ठ hindi फिल्म का पुरस्कार प्राप्त हुआ था। क्या था? माया दर्पण। अब देखिए, ये विदेशों में रहे, लंदन में गए, इन्हें टाइम्स ऑफ इंडिया के लिए लेख लिखे, क्योंकि ये पत्रकार भी थे। और इन्हें भारत के hindi संबंधित सभी पुरस्कार मिले हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, मूर्ति देवी पुरस्कार, उत्तर प्रदेश का hindi सम्मान, यह सभी प्राप्त करने वाले कौन थे? nirmal verma थे। इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण दिया गया। या और इनकी कई रचना थी, ये वो दिन, रात का रिपोर्टर वगैरह वगैरह। ये था हमारे nirmal verma के बारे में। और इनका मध्य प्रदेश संबंध कैसे था? आपने, आपको क्वेश्चन आता होगा, निराला सृजन पीठ, ऐसा क्वेश्चन आता होगा कहाँ स्थित है? तो ये है बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी में या विश्वविद्यालय में, कहाँ? भोपाल में। तो इनका संबंध इससे ऐसे है कि निराला सृजन पीठ के ये क्या थे? अध्यक्ष थे, इसलिए इनका मध्य प्रदेश संबंध कैसे था? ये निराला सृजन पीठ के अध्यक्ष रहे। और हिमाचल प्रदेश में भी जो यशपाल सृजन पीठ है उसके अध्यक्ष भी रह चुके हैं ये। तो ये, ये था nirmal verma के बारे में। अब सम्मान के बारे में बात करते हैं। इनके सम्मान में मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा राष्ट्रीय निर्मल वर्मा सम्मान की स्थापना की गई। जैसा कि हमने पढ़ा था कि 2015 में मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा 5 राष्ट्रीय पुरस्कारों की स्थापना की गई थी।
कितने? पांच राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कार। और सबकी राशि कितनी थी? एक लाख रुपए। और वो पुरस्कार कौन कौन से थे? S N F G H. Hindi, राष्ट्रीय hindi सेवा सम्मान, राष्ट्रीय गुणाकल गुणाकर मुले सम्मान, राष्ट्रीय फादर कामिल बुल्के सम्मान, राष्ट्रीय एन है ये एस एन nirmal verma samman, और उसके बाद कौन सा है? राष्ट्रीय सूचना एवं प्रौद्योगिकी सम्मान। ये पांच सम्मान की स्थापना की गई थी। तो आज हम पढ़ने वाले हैं राष्ट्रीय <coughs> nirmal verma samman के बारे में। तो देखिए, यह स-, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा। इसकी राशि कितनी थी? एक लाख रुपए। ये हमने पढ़ चुके हैं। यह राष्ट्रीय स्तर का सम्मान है। अब यह किसे दिया जाता है? तो यह अप्रवासी भारतीयों को दिया जाता है और फादर कामिल बुल्के विदेशी मूल के लोगों को दिया जाता है और यह अप्रवासी मतलब NRI को दिया जाता है। तो अब देखिए, इसकी राशि एक लाख थी। यह किसको दिया जाता? अप्रवासी भारतीय को। अब इसके बाद इसे किस क्षेत्र में दिया जाता है? अब जो अप्रवासी भारतीय हैं विदेश में रहकर hindi, hindi के उत-, उत्कर्ष में या उत्थान में क्या देते हैं? योगदान देते हैं, उन्हें दिया जाता है। मतलब अप्रवासी भारतीयों को दिया जाता है और जो विदेश में hindi की समृद्धि के लिए योगदान दे रहे हैं उन्हें दिया जाता है। यह हो गया क्षेत्र, hindi की समृद्धि के लिए, है ना। और कौन? अप्रवासी भारतीय क्या दे रहे हैं? योगदान। उन्हें क्या दिया जाता है? इस क्षेत्र में यह दिया जाता है। इसके साथ प्रशस्ति पट्टिका भी दी जाती है और नगद एक लाख रुपए दिए जाते हैं। अब देखिए, ये 2015 से स्टार्ट हुआ तो हम चार लोगों को मिला है अभी तक, तो ये चारों के नाम मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। अब देखिए, 2015 में प्रथम किसको मिला था? सुरेश चंद्र शुक्ल, जो कि कहाँ के थे? नॉर्वे के थे। ये भी एक NRI या प्रवासी भारतीय। 2016 में किसे मिला? श्री तेजेंद्र शर्मा, जो कि कहाँ के थे? यूनाइटेड किंगडम के थे। 2017 में क्या मिला? डॉक्टर राम प्रसाद भट्ट, जो कि जर्मनी के थे, हेम्सवर्थ जर्मनी के थे। अब वर्तमान में किसे मिला है? कुमारी अर्चना पेन्युली, ये कहाँ की है? डेनमार्क की है। और यह, यह भी एक क्वेश्चन हो सकता है कि राष्ट्रीय निर्मल वर्मा सम्मान प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन है? तो सुश्री अर्चना।
जो कि कहाँ की है? डेनमार्क की। इस तरह हमारा राष्ट्रीय निर्मल वर्मा सम्मान समाप्त होता है। एक बार पुनः देख लेते हैं किसके द्वारा दिया जाता है। मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा। किसको? अप्रवासी भारतीयों को। कब स्थापना हुई? 2015 में। राशि कितनी? एक लाख रुपए और प्रशस्ति पट्टिका दी जाती है। यह इसका क्षेत्र क्या है? भार, भारतीय अप्रवासी या अप्रवासी भारतीय जो विदेश में रहकर क्या करे, hindi के विकास में अमूल्य योगदान दे। उसके बाद प्रथम किसे मिला? सुरेश चंद्र शुक्ल, नॉर्वे के थे। उसके बाद द्वितीय किसे मिला? तेजेंद्र शर्मा, यूनाइटेड किंगडम। 2017 किसे मिला? डॉक्टर रामप्रसाद भट्ट, जो कि जर्मनी में रहते हैं। और वर्तमान में किसे मिला? सुश्री अर्चना पेन्युली, जो कि कहाँ की है? डेनमार्क की। इस तरह हमारा राष्ट्रीय निर्मल वर्मा सम्मान समाप्त होता है। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं अगले सम्मान के साथ। धन्यवाद।